दिन्बर की खास ख़वरों के लिए जला टॉप में आपका स्वागत है तो आईए रुख करते हैं दिन्बर की खास ख़वरों की ओड़ पहली ख़वर में आपको उता दे कि 1932 और 27 प्रतिस्वत आरक्षन को लेकर विधान सबा में पारित होने के बाद आज गोड़ा कारगिल चौक पर कॉंग्रेसियों ने पटाखे फोड़े और खुश्या मनाई कॉंग्रेसियों ने कहा कि मुख्यमंत्री किये गए सभी वादों को पूरा कर रहे हैं विपक्षलगातार चवी को धूमिल करने का प्रयास कर रही है पर सरकार रुकने वाली नहीं है ओबीसी को मिले आरक्षन के बाद निश्चित रूप से राज में ओबीसी बर्क को फाय इस्तिहार चस्पा किया इसके साथ ही कहा गया कि अगर आरोपी 15 दिसंबर को सरेंडर नहीं करता है तो कुर की जप्ति की प्रकिरिया की जाएगी दोनों आरोपी मंजीत परुवार वकोकिला परुवार अनिय लोगों के साथ मिलकर गोड़ा के चीट फंड कमपनी चलाते थ जहां इन लोगों ने अपने सहयोगी के साथ मिलकर लोगों के जमापैसे को लेकर फरार हो गए थे बाद में मामले को लेकर नगर्थाना में केश दर्ज किया गया था इस मामले के दो आरोपी फनी भूशन गिरी और कौशिक गिरी को पुलिस गिरफतार कर चुके है वहीं दो अनिये लोगों को 15 तारीक तक सरेंडर करने को कहा गया है। अगर सरेंडर नहीं करते हैं तो कुड की जबती भी किया जाएगा। पीसरी खबर में आपको बता दे कि आज देवगर डिमो राजिस कुमार ने सारट अंचल छेतर इस्थित राने गंज बालू घाट का निरक्षन किया। तथा बालू लेने वाले कोई भी लाभूग जेसे MDC के वेब साइट पर जाकर रेश्टेशन की परिकेरिया पूरी कर 10 ट्रेक्टर तक बालू बुख करवा सकता है। प्रती ट्रेक्टर बालू का दाम 700 रुपए वा 5% के दर से GST लगेगा। अगली खबर में आपको बता दें कि बोकारो जिला ग्राम सभा के द्वारा आज बोकारो उपायुक्त कारियाले के सामने प्रदर्शन किया गया। हजारों के संख्या में पहुचे 130 ग्राम सभा के लोगों ने पारंपरिक हरवे हतियार और ढोल नगाले के साथ धनबाद बोकारों के जोडने वाले मुख्य सलक M.D. बंगला के सामने सलक को जाम कर दिया। करीब एक गंटे तक सलक पूरी तरह से जाम रहा जाना स्थान या पुलिस के मदद से जाम को हटाया गया मौके पर सिटी थाना सिटी DSP साहिट ट्रैफिक DSP भी मौजूद थे। वहीं आंदोलन कारियों ने बताया कि हमारी मुख्य मागे हैं जहां विश्थापन सहित वन पट्टे के अधिकार को वो कारों जिले में 130 ग्राम सभा को हस्तान तरित करना है। लेकिन वहीं में भाग कि हट धर्मिता के कारण या अधिकार ग्राम सभा को नहीं मिल पा रहा है।